उत्रप्रदेश में लगातार बढ़ रहे कोरोनल संक्रमित मरीजों की संख्या के बाद भी सापताहिक लागडाउन में धील दी गई है अब सूबे में सापताहिक लागडाउन दो दिन की बजाए एक दिन का ही होगा और सनिवार को बाजार खुले रहेंगे लागडाउन में धीर जरूर दी गई है लेकिन अब आपको बेहद सतरक रहने की जरूरत है दोगज की दूरी मास्क है जरूरी इस मूलमंद को बिलकुल न भूलें और बेवज़े घरों से बाहर निकलने से बचें इसी अपील के साथ अब बात करेंगे सायाँपूर गितिन भर की अहम ख़वरों की और मैं हूँ आपके साथ स्रिमरंजी सिंग सरकार द्वारा एक सितंबर को जारी किये गए सासना देश के बाद अब सापताहिक लागडाउन एक दिन का कर दिया गया है अब सनिवार रातरी बारा बजे से रविवार रातरी बारा बजे तक संपूर लागडाउन रहेगा और सापताह के बाकी दिनों में पहले की तरह ही बाजार खोले जा सकेंगे हालां कि पहले सापताहिक लागडाउन दू दिन का था जिसमें सनिवार और रगवार को संपूर्ण लागडाउन रहता था फिलहाल अब लागडाउन में राहत दे दी गई है खाना रामचंदर मिलसन पुलिस ने नकली कीड़नासक दवाईया बनाने वाले एक गैंग का भंडा फोर्ड करने में बड़ी कामयाबी हासिल की है पुलिस ने गैंक एक सदस्र को भी गृफदार किया है जिसके पास से पुलिस ने एक करोड से भी यादा कीमत के नकली की इटनासक बरामत किये है वहीं उसका दूसरा साथी भागने में काम्याब रहा साथी पुलिस ने गिरोह के सरगना जगेशुर को भी गृफदार किया है और उसका एक साथी मोहित भागने में काम्याब रहा फिलहाल पुलिस जगेशुर के खिलाफ कानूनी कारिवाई करते हुए पूरे नेडवर का पता लगाने में जुटी हुई है सदर बाजार इलाके से पांच दिन पहले लापता हुए 36 वर्सी वेक्ति का अभी तक कोई सुराग नहीं लग सका है थाना सदर बाजार इलाके के महला बहादर पुरा का रहने वाले प्रेम सुकला पांच दिन पहले लापता हो गए थे जिसका अभी तक कोई शुराग नहीं लग सका है लापता हुए व्यक्ठी के परिजनों ने आज पुलिस साथिक शक्ट से मिलकर गुम्सुदा की तलाज कराई जाने की गुहार लगाई है लापता युवक की पत्नी नीतु सुकला ने पुलिस अधीशक से सिकायद करतों बताया कि प्रेम सुकला को आखरी बार खन्नावत नदी के पास देखा गया था लापता हुए युवक की पत्नी का यह भी आरोप है कि उसने पुलिस को भी गुमसुदगी की सिकायद की थी पुलिस ने एक वांचित अभ्युक्त को ग्रिफतार करने में काम्याबी हासिल की है। पुलिस ने इलाके के गाउं धरमपूर कंकरिया के रहने वाले रामसुरूप और वफबाबा को ग्रिफतार किया है। ग्रिफतार किये गए अभ्युक्त के खिलाफ हत्या और जान से मारने की धमकी देने जैसे गंभीर मामले दर्ज हैं। पिल्हाल पुलिस ने ग्रिफतार किये अभ्युक्त को नयाया लेकर समक शुपेज कर आगे की कारिवाई सुरू कर दी है। तिलहर इलाके के गाउं राजुपूर के पास दबंगों द्वारा मारपीट करने का मामला सामने आया है इलाके के गाउं खिरियमाल के रहने वाले महेज सिंग ने कोतवाली में तहरीर देतों बताया कि इलाके के ही गाउं राजूपूर के रहने वाले लोगों ने उसके साथ मारपीट की महेज ने बताया कि तेलहर के राजनपूर पैट्रोल पम के पास पहले से घात लगाए बैटे करीब आदा दर्जन तबंगों ने उसके साथ मारपीट करना सुरू कर दिया महेज का आरोप है कि मारपीट करने वाले लोगों के पास असलाह भी थे और उन्होंने बंदूग की बढ़ के सहारे मारपीट की घटना को अंजान दिया फिलहाल अपेडितने कोतवाली में तहरी देकर कारिवाई किये जाने की मांगी है थाना गडिया रंगिन पुलिस में अवैद असलाह के साथ एक अभ्युक्त को ग्रिफ्तार किया है ग्रिफ्तार किये गए अभ्युक्त के पास से कुछ जिन्दा कार्तूस भी बरामद हुए है पुलिस ने इलाके के गाउं रुद्रपूर के रहने वाले सोनु यादव को ग्रिफ्तार किया है सोनु के पास से एक तीन सो पंद्रह बोर की पौनिया राइफल और कुछ जिन्दा कार्तूस भरामद हुए है पुलिस ने सोनु के खिलाब विदिक कार्यवाई करते हुए नयायले के समख्षय पेस कर दिया है आज तिलहर में राष्टिय गौरच्छा संके कार्यकरताओं ने सिरीबालाजी धाम में सैनिटाइजर मसीन लगवाई है संके प्रदिल संग्ठन मंत्री यस्वंत कुमार मैथिल ने कार्यकरताओं के सास्थ पहुचकर इलाके के एक कछिआना खिडा इस्थेत सिरीबालाजी धाम ने सैनिटाइजर मसीन लगवाई है सेनिटाइज मजीन मंदिर के गेट पर ही लगाई गई है संगठन मंत्री का कहना है कि सेनिटाइजर मसीन को गेट पर लगाया गया है अब मंदिर में दर्सन करने आने वाले सरधालू गेट से ही हाथ सेनिटाइज कर अंदर पर विज़ करेंगे संगठन मंत्री ने दरसन करने आने आने वाले सुर्थालों से हाथ सेनिटाइज करके ही अंदर जाने की अपील भी की कांट पुलिस ने हत्या के प्रियास के मामले में वांशे चल रहे अपराधी को ग्रिफतार किया है ग्रिफतार किये गए अवरादी के पास से एक आवायद असलाभी पुलिस को बरामद हुआ है पुलिस ने मुख्विर की शूशना पर इलाके के गाउं राजपूर गुम्टानी के रहने वाले देवेंदर सिंग को ग्रिफतार किया है पुलिस ने ग्रिफ्तार किये गए देवेंदर के पास से एक आवायद पौनिया और कुछ जिंदा कार्तूस वरामत किये है पुलिस ने देवेंदर की लंबे समय से तलास में जुटी थी फिलहाल पुलिस ने गृतार किये गए अभियुथ को नियायाले के समक्ष पेश कर मामले में जाँचा सुरू कर दी है जिलादकारी इंद्र विक्रम सिंग ने आज महानगर के मगही टोला में निर्मानाधीन वीवी पैड गोदाम का और चकन रिशन किया यहाँ गोदाम के निर्मानकारी में धीमी गती पर नाराज़गी जताते हुए कारेदाई संस्था को फटकार लगाई साथी उन्होंने चेताबनी दी है कि अगर निर्मान कारे में कोई भी कोता ही बरती गई तो समय सीमा के अंदर निर्मान कारे पूरा नहीं किया गया तो संस्था के खिलाव विदिक कारिवाई की जाएगी थाना खुदअगंज पुलिस ने टॉप टैन बदमास को ग्रिफतार करने में काम्याबी हासिल की है पुलिस ने बदमास के पास से एक आवाय तमंचा और कुछ जिंदाकार तूस वरामत की है ग्रिफतार किया गया बदमास पड़ोसी जनपत पीली भीत के थाना बेसलपूर इलाके का रहने वाला बेद प्रकास और फगांठी है गांठी के खिलाव गंभीर धाराओं में करीब डेड़ दर्जन आपराधिक मामले दर्ज है पुलिस ने ग्रिफतार किया गया बेद प्रकास और फगांठी को न्यायाले के समक्ष पेशकार मामले में चांच सुरू कर दी है जिले में आज 99 और कोरोना संक्रमित मरीज सामने आए हैं वीते 24 घंट में 37 मरीज स्वास्थ हे हैं जिसके बाद अब तक कुल स्वास्थ हुए मरीज॑ की संख्या 2,631 हो गई है वहीं वीते 24 घंट में दो मरीज्यों की संक्रमन के चलते मौद भी हुई है और 858 मरीज॑ को अभी 20 स्वास्थ है निगरानी में रखा गया है